समाध द्वारा लड़ों से तोला गया, काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्पुर से आए हमारे सजनों के द्वारा, देईों के द्वारा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लों के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर मैं याद करता रहूँगा और मैं समगता हूँ कि यह स्वागत यह विस्नु साय का नहीं बलकि यह पूरे जस्पुर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के असिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथी बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है इस सब कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सपर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिरवाद मारदर्सन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोधी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36गड की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री शोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36गड में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दोरान में 18 लाख लोग परधान मंत्री आवाज से बंचीत हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्षन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारीक को हम लोगों ने सपत लिया और चौदा तारीक को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाख परधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 1921 दिसमर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर 12,000 करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के लिभी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्य कारकरता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्यमंत्री का दाइत्व संभालने के पस्चात आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है यह जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि यह जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्रगे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्फूर की भूमे को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्फूर के अंदर में हुआ पूरे जस्फूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाद्वारा लड़ों से तौला गया काजू से तौला गया और यहाँ पर पूरे जस्फूर से आए हमारे सजनों के द्वारा देईों के द्वारा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर में याद करता रहूँगा और मैं समता हूँ कि यह स्वागत यह विस्णू साय का नहीं बल्कि यह पूरे जस्फूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदूओ आप लोगों के अशिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथे बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है यह सब कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे रास्ट्री नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधानमंत्री नरेन्द मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का सिर्वाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव प्रचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पाटी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे प्रधान मंत्री श्रोय माकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले 5 साल के दोरान में 18 लाख लोग परधान मंत्री आवास से बंचीत हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्षन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे वुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारी को हम लोगों ने सपत लिया और 14 तारी को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाख परधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 19 वी सिकिस दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर 12 हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्ले कार करता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्य मंत्री का दाइत्व संभालने के पश्चात आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी मी रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्वूर की भूमे को मैं सत्सत नमन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्वूर के अंदर में हुआ पूर्य जस्वूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाद दोरा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्वूर से आए हमारे सजनों के दोरा देहियों के दोरा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर मैं याद करता रहूँगा और मैं समगता हूँ कि यह स्वागत यह विस्णू साय का नहीं बलकि यह पूरे जस्वूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपय का भूमी फुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी फुजन और लोकारपन किये हैं बंद वो आप लोगों के आशिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथी बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है ये सब कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्ट्रे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रदान मंत्री नरेन्द मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सपर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिर्वाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री श्रोय माकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दौरान में 18 लाख लोग परधान मंत्री आवास से बंचीत हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्षन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारी को हम लोगों ने सपत लिया और चौदा तारी को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाख परधान मंत्री आवास बनाने का निर्ने लिये और 19-20 दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर 12,000 करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्य कारकरता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और फ्रेश के मित्रों मुख्यमंत्री का दाइत्व संभालने के पस्चात आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलीब सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्फूर की भूमी को मैं सत्सत नमन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्फूर के अंदर में हुआ पूरे जस्फूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाद दोरा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्फूर से आए हमारे सजनों के दोरा देहों के दोरा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर मैं याद करता रहूँगा और मैं समगता हूँ कि ये स्वागत ये विस्नु साय का नहीं बल्कि ये पूरे जस्फूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पुरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम हैं जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के आशिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पाटी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथे बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है यह सभ कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिर गढ़ की जनता का विश्वास हमारे देश के असरस्विय प्रधानमंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अद्यक्ष जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाइत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का सिर्वाद मारदसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री श्रोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मूख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दोरान में 18 लाक लोग परधान मंत्री आवाज से बंचित हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्शन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे वुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि 13 तारीक को हम लोगों ने सपत लिया और 14 तारीक को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाक परधान मंती आवास बनाने का निरने लिये और 19-21 दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर 12 हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के लिभी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्य कारकरता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्य मंत्री का दाइत्व संभालने के पश्चाथ आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलीब सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्फूर की भूमे को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्फूर के अंदर में हुआ पूरे जस्फूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाध दोरा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्फूर से आए हमारे सजनों के दोरा देयों के दोरा लंबा मालियारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर मैं याद करता रहूँगा और मैं समता हूँ कि ये स्वागत ये विश्नु साय का नहीं बलकि ये पूरे जस्फूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के असिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिस्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथे बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है यह सभ कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधानमंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास इसको चतिस गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिरवाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री श्रोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दोरान में 18 लाख लोग परधान मंत्री आवास से बंचीत हो गए है उनका पका का मकान सेंक्शन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे मुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारी को हम लोगों ने सपत लिया और चौदा तारी को पहला केबिनेट बुलाकर अठारा लाख प्रदानमंती आवास बनाने का निर्ने लिये और 19-21 दिसमर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर बारह हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें प्रदानमंती आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्ले कार करता भाईयों और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताइं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्यमंत्री का दाइत्व संभालने के पस्चात आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पड़ाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्पूर की भूमी को मैं सत्सत नमन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्पूर के अंदर में हुआ पूरे जस्पूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाद्वारा लड़ों से तौला गया काजू से तौला गया और यहां पर पूरे जस्पूर से आए हमारे सजनों के द्वारा देईों के द्वारा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर में याद करता रहूँगा और मैं समता हूँ कि यह स्वागत यह विस्णू साय का नहीं बल्कि यह पूरे जस्फूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के असिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथे बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है ये सब कारकरताओं के बदलत हुआ है हमारे राष्टि नितित्तों के बदलत हुआ है चतिरगण की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधानमंत्री नरेन मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड्डा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाइत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का सिर्वाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव प्रचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे प्रधान मंत्री श्रोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मूख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दवरान में अठारा लाक लोग प्रधान मंत्री आवास से बंचित हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्शन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारी को हम लोगों ने सपत लिया और चौदा तारी को पहला केबिनेट बुलाकर अठारा लाक प्रधान मंत्य आवास बनाने का निरने लिये और उन्नीस बीस सिकिस दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर बारह हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें प्रधान मंत्री आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये एस्पी सहब सभी अधिकारी करमचारीगर्ण और आज के इस कारकरम में जस्पूर भर से आए देव तुल्ले कार करता भाईयों और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और फ्रेश के मित्रों मुख्य मंत्री का दाइत्व संभालने के पश्चात आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्व भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे है तो ऐसे जस्पूर की भूमी को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्पूर के अंदर में हुआ पूरे जस्पूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाद दोरा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्पूर से आए हमारे सजनों के दोरा देयों के दोरा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर मैं याद करता रहूंगा और मैं समता हूं कि यह स्वागत यह विस्नु साय का नहीं बल्कि यह पूरे जस्पूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के आशिर्वात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जीले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथे बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है इस सब कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्ट्री नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधान मंत्री नरेन मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सपर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिर्वाद मारदसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री श्रोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दोरान में 18 लाख लोग परधान मंत्री आवाज से बंचीत हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्षन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे वुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारी को हम लोगों ने सपत लिया और चौदा तारी को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाख परधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 19-21 दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर 12,000 करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के लिभी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्य कारकरता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्यमंत्री का दाइत्व संभालने के पस्चाथ आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेवजी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्फूर की भूमे को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्फूर के अंदर में हुआ पूरे जस्फूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वणकार समाद दोरा लडों से तोला गया काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्फूर से आए हमारे सजनों के दोरा देयों के दोरा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर मैं याद करता रहूँगा और मैं समगता हूँ कि ये स्वागत ये विस्नु साय का नहीं बल्कि ये पूरे जस्फूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के आशिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिस्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथी बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है यह सभ कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्तस्वी प्रधानमंत्री नरेन्द मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्धक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का सिर्वाद मारदर्शन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव प्रचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे प्रधान मंत्री श्रोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मूख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दोरान में 18 लाक लोग प्रधान मंत्री आवाज से बंचीत हो गए है उनका पका का मकान सेंक्शन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि 13 तारीक को हम लोगों ने सपत लिया और 14 तारीक को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाक प्रधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 19-21 दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर 12 हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें प्रधान मंत्री आवास के लिभी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्य कारकरता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताइं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्य मंत्री का दाइत्व संभालने के पस्चाथ आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलीब सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्फूर की भूमे को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्फूर के अंदर में हुआ पूरे जस्फूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाद्वारा लड़ों से तौला गया काजू से तौला गया और यहाँ पर पूरे जस्फूर से आए हमारे सजनों के द्वारा देईों के द्वारा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर में याद करता रहूँगा और मैं समता हूँ कि यह स्वागत यह विस्णू साय का नहीं बल्कि यह पूरे जस्फूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पूजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम हैं जिनका भूमी पूजन और लोकारपन किये हैं आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्फूर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत-बहुत बधाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौते बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है यह सभ कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधानमंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो देवाक्य है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का सिर्वाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री श्रोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मूख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले 5 साल के दोरान में 18 लाक लोग परधान मंत्री आवास से बंचित हो गए है उनका पका का मकान सेंक्शन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि 13 तारीक को हम लोगों ने सपत लिया और 14 तारीक को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाक परदानमंत्री आवास बनाने का निर्ने लिये और 19 वी सिकिस दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवाकर 12 हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परदानमंत्री आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्ने कार करता भाईयों और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताइं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्यमंत्री का दाइत्व संभालने के पस्चाथ आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहें कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्पूर की भूमी को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्पूर के अंदर में हुआ पूरे जस्पूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वनकार समाद्वारा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहां पर पूरे जस्पूर से आए हमारे सजनों के द्वारा देईों के द्वारा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर मैं याद करता रहूँगा और मैं समता हूँ कि यह स्वागत यह विस्णू साय का नहीं बल्कि यह पूरे जस्पूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपय का भूमी पूजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पूजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के असिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथी बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है यह सभ कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिरवाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोशन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे प्रधान मंत्री शोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दवरान में 18 लाख लोग परधान मंत्री आवास से बंचित हो गए है उनका पका का मकान सेंक्शन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारी को हम लोगों ने सपत लिया और 14 तारी को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाख परधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 19 वी सिकिस दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवाकर 12 हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये एस्पी सहब सभी अधिकारी करमचारी गण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्य कारकरता भाईयों और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं वहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्य मंत्री का दाईत्व संभालने के पश्चात आज हमारा ये प्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर दिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्पूर की भूमी को मैं सत्सत नमन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्पूर के अंदर में हुआ पूरे जस्पूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाद दोरा लड़ों से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्पूर से आये हमारे सजनों के दोरा देयों के दोरा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर मैं याद करता रहूँगा और मैं समगता हूँ कि यह स्वागत यह विस्णू साय का नहीं बलकि यह पूरे जस्पूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पुरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के आशिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनतापाटी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिस्रम के कारण जस्पुर जीले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथी बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है यह सभ कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सब का साथ सब का विकास और सब का विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाइत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिरवाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोशन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री श्रोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दवरान में 18 लाख लोग परधान मंत्री आवाज से बंचित हो गए उनका पका का मकान सेंक्शन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे वुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारी को हम लोगों ने सपत लिया और 14 तारी को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाख परधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 19-21 दिसमर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर 12,000 करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के लिभी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्य कारकरता भाई और बहनों, सज्जनों, मात्री सक्ति माताएं बहनें इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्य मंत्री का दाइत्व संभालने के पस्चाथ आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्पूर की भूमी को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्पूर के अंदर में हुआ पूरे जस्पूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसाकर स्वागत की स्वाणकार समाद्वारा लड़ों से तौला गया काजू से तौला गया और यहाँ पर पूरे जस्पूर से आए हमारे सजनों के द्वारा देईों के द्वारा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर में याद करता रहूँगा और मैं समता हूँ कि यह स्वागत यह विश्णू साय का नहीं बल्कि यह पूरे जस्पूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पूजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पूजन और लोकारपन किये हैं बंदूओ आप लोगों के आशिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पूर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथी बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है इस सब कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सपर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिरवाद मारदसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पाटी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंतरी शोयम आकर यास्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दौरान में 18 लाख लोग परधान मंत्री आवास से बंचीत हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्षन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारीक को हम लोगों ने सपत लिया और चौदा तारीक को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाख परधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 19-21 दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर 12,000 करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्य कारकरता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्यमंत्री का दाइत्व संभालने के पस्चात आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्वूर की भूमे को मैं सत्सत नमन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्वूर के अंदर में हुआ पूरे जस्वूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वणकार समाद दोरा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्वूर से आए हमारे सजनों के दोरा देईों के दोरा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर मैं याद करता रहूँगा और मैं समगता हूँ कि ये स्वागत ये विस्नु साय का नहीं बलकि ये पूरे जस्फूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के असिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिस्रम के कारण जस्फूर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बदाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौती बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है यह सभ कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के असरस्वी प्रधानमंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो देवाक्य है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इसको चतिशगड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का सिर्वाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री श्रोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मूख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दोरान में 18 लाक लोग परधान मंत्री आवास से बंचित हो गए है उनका पका का मकान सेंक्शन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि 13 तारीक को हम लोगों ने सपत लिया और 14 तारीक को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाक परदानमंत्री आवास बनाने का निर्ने लिये और 19 वी सिकिस दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर 12 हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परदानमंत्री आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारी गण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्ले कार करता भाईयों और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताइं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्य मंत्री का दाइत्व संभालने के पसाथ आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्पूर की भूमी को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्पूर के अंदर में हुआ पूरे जस्पूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वनकार समाद्वारा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्पूर से आए हमारे सजनों के द्वारा देईों के द्वारा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर मैं याद करता रहूँगा और मैं समता हूँ कि यह स्वागत यह विस्णू साय का नहीं बलकि यह पूरे जस्पूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपय का भूमी पूजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम हैं जिनका भूमी पूजन और लोकारपन किये हैं बंद वो आप लोगों के आशिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौते बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है ये सब कारकरताओं के बदलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदलत हुआ है चतिरगण की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इसको चतिस गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिरवाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री श्रोय माकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंतरी जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले 5 साल के दोरान में 18,000,000 लोग परधान मंतरी आवास से बंचीत हो गये हैं उनका पका का मकान सेंक्शन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्यमंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारीक को हम लोगों ने सपत लिया और चौदा तारीक को पहला केबिनेट बुलाकर अठारा लाख प्रदानमंती आवास बनाने का निरने लिये और उननीस बीस सिकिस दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर बारह हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें प्रदानमंत्री आवास के लिभी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्य कारकरता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्यमंत्री का दाइत्व संभालने के पस्चात आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहें कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्फूर की भूमे को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्फूर के अंदर में हुआ पूरे जस्फूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाद्वारा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्फूर से आए हमारे सजनों के द्वारा देईों के द्वारा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर में याद करता रहूँगा और मैं समता हूँ कि यह स्वागत यह विश्णू साय का नहीं बल्कि यह पूरे जस्फूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पूजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम हैं जिनका भूमी पूजन और लोकारपन किये हैं आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्फूर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत-बहुत बधाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौती बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है यह सभ कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो देवाक्य है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का सिर्वाद मारदसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव प्रचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे प्रधान मंत्री श्रोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मूख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दवरान में अठारा लाक लोग प्रधान मंत्री आवास से बंचित हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्षन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि 13 तारी को हम लोगों ने सपत लिया और 14 तारी को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाक प्रधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 19 वी सिकिस दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर 12 हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें प्रधान मंत्री आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुलने कार करता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्य मंत्री का दाइत्व संभालने के पश्चाथ आज हमारा इप्रथम आग्मन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्पूर की भूमी को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्पूर के अंदर में हुआ पूरे जस्पूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाद दोरा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्पूर से आए हमारे सजनों के दोरा देईों के दोरा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया, मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा, जीवन भर में याद करता रहूँगा और मैं समता हूँ कि ये स्वागत ये विस्नु साय का नहीं, बल्कि ये पूरे जस्फूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी फुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम हैं, जिनका भूमी फुजन और लोकारपण किये हैं बंदुओ आप लोगों के आशिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है, भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी, पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथी बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है इस सभ कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के असरस्वी प्रधानमंत्री नरेंद मोधी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेव आक्य है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का सिर्वाद मारदर्शन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोशन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव प्रचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पाटी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे प्रधान मंत्री शोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मूख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दोरान में 18 लाक लोग प्रधान मंत्री आवास से बंचीत हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्शन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि 13 तारीक को हम लोगों ने सपत लिया और 14 तारीक को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाक प्रधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 19-21 दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर 12 हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें प्रधान मंत्री आवास के लिभी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्य कारकरता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताइं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्य मंत्री का दाइत्व संभालने के पश्चाथ आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वरगे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्फूर की भूमे को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्फूर के अंदर में हुआ पूरे जस्फूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाध दोरा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहां पर पूरे जस्फूर से आए हमारे सजनों के दोरा देईों के दोरा लंबा मालयारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर मैं याद करता रहूँगा और मैं समगता हूँ कि ये स्वागत ये विश्नु साय का नहीं बलकि ये पूरे जस्फूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के असिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौती बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है यह सभ कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सब का साथ सब का विकास और सब का विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिर्वाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोशन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री श्रोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दवरान में 18 लाख लोग परधान मंत्री आवास से बंचित हो गए उनका पका का मकान सेंक्शन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे वुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारी को हम लोगों ने सपत लिया और 14 तारी को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाख परधान मंत्री आवास बनाने का निर्ने लिये और 19 वी सिकिस दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर 12 हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्ले कार करता भाईयों और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्यमंत्री का दाइत्व संभालने के पस्चात आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पड़ाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्पूर की भूमी को मैं सत्सत नमन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्पूर के अंदर में हुआ पूरे जस्पूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाद्वारा लड़ों से तौला गया काजू से तौला गया और यहाँ पर पूरे जस्पूर से आए हमारे सजनों के द्वारा देईों के द्वारा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर में याद करता रहूँगा और मैं समता हूँ कि यह स्वागत यह विस्णू साय का नहीं बल्कि यह पूरे जस्पूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपय का भूमी पूजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम हैं जिनका भूमी पूजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के आशिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौती बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है इस सब कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सपर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिर्वाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री श्रोय माकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दोरान में 18 लाख लोग परधान मंत्री आवास से बंचीत हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्षन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारी को हम लोगों ने सपत लिया और चौदा तारी को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाख परधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 19 वी सिकिस दिसमर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर बारह हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के ले भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्ले कार करता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्यमंत्री का दाइत्व संभालने के पसाथ आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्पूर की भूमी को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्पूर के अंदर में हुआ पूरे जस्पूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाद दोरा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्पूर से आए हमारे सजनों के दोरा देहों के दोरा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर मैं याद करता रहूँगा और मैं समगता हूँ कि ये स्वागत ये विश्नु साय का नहीं बलकि ये पूरे जस्फूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के आशिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिस्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथे बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है इस सभ कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास इसको चतिस गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिर्वाद मारदसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री श्रोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दोरान में 18 लाख लोग परधान मंत्री आवाज से बंचीत हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्षन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे वुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारीक को हम लोगों ने सपत लिया और चौदा तारीक को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाख परधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 1921 दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर 12,000 करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के लिभी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्य कारकरता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और फ्रेश के मित्रों मुख्य मंत्री का दाइत्व संभालने के पस्चात आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्फूर की भूमी को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्फूर के अंदर में हुआ पूरे जस्फूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वणकार समाध दोरा लडू से तोला गया, काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्फूर से आये हमारे सजनों के दोरा, देयों के दोरा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर मैं याद करता रहूँगा और मैं समगता हूँ कि ये स्वागत ये विशनु साय का नहीं बल्कि ये पूरे जस्वूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये है पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के असिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथे बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है ये सब कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगण की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो देवाक्य है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इसको चतिस गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिर्वाद मारदसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री श्रोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दौरान में 18 लाख लोग परधान मंत्री आवास से बंचीत हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्षन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारीक को हम लोगों ने सपत लिया और चौदा तारीक को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाख परधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 19-21 दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर 12,000 करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्य कारकरता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्यमंत्री का दाइत्व संभालने के पस्चाथ आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्वूर की भूमे को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्वूर के अंदर में हुआ पूरे जस्वूर के सडकों में दोनों तरप लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाद दोरा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्वूर से आए हमारे सजनों के दोरा देयों के दोरा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर में याद करता रहूँगा और मैं समगता हूँ कि यह स्वागत यह विशनु साय का नहीं बलकि यह पूरे जस्वूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के असिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बधाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौते बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है यह सब कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के असरस्वी प्रधानमंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो देवाक्य है सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिरवाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव प्रचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे प्रधान मंत्री श्रोयम आकर या श्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले 5 साल के दवरान में 18 लाक लोग परधान मंत्री आवास से बंचीत हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्शन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे मुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि 13 तारीक को हम लोगों ने सपत लिया और 14 तारीक को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाक परधान मंत्य आवास बनाने का निरने लिये और 19 वी सिकिस दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर 12 हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्ले कारकरता भाईयों और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्य मंत्री का दाइत्व संभालने के पस्चाथ आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्पूर की भूमी को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्पूर के अंदर में हुआ पूरे जस्पूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाद्वरा लडू से तोला गया काजू से तोला गया और यहां पर पूरे जस्पूर से आये हमारे सजनों के द्वारा देहों के द्वारा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर में याद करता रहूँगा और मैं समगता हूँ कि ये स्वागत ये विशनु साय का नहीं बल्कि ये पूरे जस्वूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पुरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम हैं जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंद वो आप लोगों के असिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथे बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है इसलब कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्ट्रे नितिक्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के असपस्रूरी प्रदानमंत्री नरेंद मोदी जी पर भारतिय जनता पर्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सपर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिर्वाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री श्रोय माकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दोरान में 18 लाख लोग परधान मंत्री आवाज से बंचित हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्षन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारी को हम लोगों ने सपत लिया और चौदा तारी को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाख परधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 19 वी सिकिस दिसमर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर बारह हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के ले भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्य कार करता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और फ्रेश के मित्रों मुख्यमंत्री का दाइत्व संभालने के पस्चात आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वरगे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्पूर की भूमी को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्पूर के अंदर में हुआ पूरे जस्पूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाद दोरा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्पूर से आए हमारे सजनों के द्वारा देईों के द्वारा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर में याद करता रहूँगा और मैं समता हूँ कि यह स्वागत यह विश्णू साय का नहीं बलकि यह पूरे जस्पूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम हैं जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के आशिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पाटी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथे बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है इस अब कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्ट ही नेतिक्तों के बदोलत हुआ है 46.5 की जनता का विश्वास हमारे देश के असवस्वी प्रदान मंत्री नरेन्द मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सपर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिर्वाद मारदसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री श्रोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दोरान में 18 लाख लोग परधान मंत्री आवाज से बंचीत हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्षन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे वुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारीक को हम लोगों ने सपत लिया और चौदा तारीक को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाख परधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 1921 दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर 12,000 करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के लिभी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्य कारकरता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्यमंत्री का दाइत्व संभालने के पस्चात आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्वूर की भूमे को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्वूर के अंदर में हुआ पूर्य जस्वूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाद दोरा लडों से तोला गया काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्वूर से आये हमारे सजनों के दोरा देयों के दोरा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर मैं याद करता रहूँगा और मैं समगता हूँ कि ये स्वागत ये विस्नु साय का नहीं बल्कि ये पूरे जस्फूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के असिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जीले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथी बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है यह सभ कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सब का साथ सब का विकास और सब का विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिर्वाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोशन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव प्रचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे प्रधान मंत्री शोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दवरान में 18 लाक लोग प्रधान मंत्री आवास से बंचित हो गए है उनका पका का मकान सेंक्शन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि 13 तारी को हम लोगों ने सपत लिया और 14 तारी को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाक प्रधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 19-21 दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर 12 हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें प्रधान मंत्री आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी कर्मचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्ले कारकरता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्यमंत्री का दाइत्व संभालने के पस्चाथ आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्पूर की भूमी को मैं सत्सत नमन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्पूर के अंदर में हुआ पूरे जस्पूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाद्वारा लड़ों से तौला गया काजू से तौला गया और यहां पर पूरे जस्पूर से आए हमारे सजनों के द्वारा देईों के द्वारा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर में याद करता रहूँगा और मैं समता हूँ कि यह स्वागत यह विस्णू साय का नहीं बल्कि यह पूरे जस्फूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के आशिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौते बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है यह सब कारकरताओं के बदलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदलत हुआ है चतिरगण की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो देवाक्य है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इसको चतिस गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिरवाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री श्रोय माकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दौरान में 18 लाख लोग परधान मंत्री आवास से बंचीत हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्षन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे वुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारीक को हम लोगों ने सपत लिया और चौदा तारीक को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाख परधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 19-21 दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर 12,000 करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्ले कार करता भाईयों और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्यमंत्री का दाइत्व संभालने के पशाथ आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्पूर की भूमी को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्पूर के अंदर में हुआ पूर्य जस्पूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वनकार समाद्वारा लड़ों से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्पूर से आये हमारे सजनों के द्वारा देईों के द्वारा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर मैं याद करता रहूँगा और मैं समता हूँ कि यह स्वागत यह विस्णू साय का नहीं बल्कि यह पूरे जस्पूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के आशिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनतापाटी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बदाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथी बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है यह सब कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेव आक्य है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाइत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का सिर्वाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव प्रचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे प्रधान मंत्री श्रोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मूख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दवरान में अठार लाक लोग प्रधान मंत्री आवास से बंचित हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्शन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारी को हम लोगों ने सपत लिया और चौदा तारी को पहला केबिनेट बुलाकर अठारा लाक प्रधान मंत्य आवास बनाने का निरने लिये और उननीस बीस सिकिस दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर बारह हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें प्रधान मंत्री आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये एस्पी सहब सभी अधिकारी करमचारीगर्ण और आज के इस कारकरम में जस्पूर भर से आए देव तुल्य कारकरता भाईयों और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहनें इवासाथियों और फ्रेश के मित्रों मुख्य मंत्री का दाइत्व संभालने के पश्चात आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहें कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्व भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्पूर की भूमी को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्पूर के अंदर में हुआ पूरे जस्पूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसाकर स्वागत की स्वणकार समाद्वारा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहां पर पूरे जस्पूर से आए हमारे सजनों के द्वारा देयों के द्वारा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर में याद करता रहूँगा और मैं समता हूँ कि यह स्वागत यह विस्णू साय का नहीं बल्कि यह पूरे जस्पूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के आशिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पाटी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथे बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है इस सब कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास इसको चतिस गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिरवाद मारदसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोशन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री श्रोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दोरान में 18 लाक लोग परधान मंत्री आवाज से बंचीत हो गए है उनका पका का मकान सेंक्शन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारीक को हम लोगों ने सपत लिया और चौदा तारीक को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाख परदानमंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 19 बीस सिकिस दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवाकर 12 हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परदानमंत्री आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्य कारकरता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्यमंत्री का दाइत्व संभालने के पशाथ आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्पूर की भूमी को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्पूर के अंदर में हुआ पूरे जस्पूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वनकार समाद्वारा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहां पर पूरे जस्पूर से आए हमारे सजनों के द्वारा देईों के द्वारा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर मैं याद करता रहूँगा और मैं समता हूँ कि ये स्वागत ये विश्णू साय का नहीं बल्कि ये पूरे जस्पूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के अशिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथी बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है यह सब कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगण की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सपर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिर्वाद मारदसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री श्रोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दौरान में 18 लाख लोग परधान मंत्री आवास से बंचीत हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्षन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारी को हम लोगों ने सपत लिया और चौदा तारी को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाख परधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 19-21 दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर बारह हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्य कारकरता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्यमंत्री का दाइत्व संभालने के पस्चाथ आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है यह जस्पूर के भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहें कि यह जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वरगे दिलिब सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्फूर की भूमे को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज येतिहासिक स्वागत जस्फूर के अंदर में हुआ पूरे जस्फूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाद्वारा लड़ों से तौला गया काजू से तौला गया और यहाँ पर पूरे जस्फूर से आए हमारे सजनों के द्वारा देईों के द्वारा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर में याद करता रहूँगा और मैं समता हूँ कि यह स्वागत यह विश्णू साय का नहीं बल्कि यह पूरे जस्फूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपय का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के असिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथी बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है यह सब कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राश्टे नितित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का बिस्वास हमारे देश के अस्तवस्वी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सपर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाई तो आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिरवाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोशन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री शोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दौरान में 18 लाख लोग परधान मंत्री आवास से बंचीत हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्षन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारीक को हम लोगों ने सपत लिया और चौदा तारीक को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाख परधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 19-21 दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर 12,000 करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के लिभी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्य कारकरता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्य मंत्री का दाइत्व संभालने के पस्चात आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पढाम करता हूँ कहें कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्वूर की भूमे को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्वूर के अंदर में हुआ पूर्य जस्वूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाद द्वारा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्वूर से आए हमारे सजनों के द्वारा देयों के द्वारा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर मैं याद करता रहूँगा और मैं समगता हूँ कि ये स्वागत ये विश्नु साय का नहीं बलकि ये पूरे जस्फूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के असिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जीले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौती बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है यह सभ कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्ष जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सब का साथ सब का विकास और सब का विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिरवाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोशन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री श्रोयम आकर ये आस्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दवरान में 18 लाक लोग परधान मंत्री आवास से बंचित हो गए है उनका पका का मकान सेंक्शन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे वुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारी को हम लोगों ने सपत लिया और 14 तारी को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाक परदानमंत्री आवास बनाने का निर्ने लिये और 19 वी सिकिस दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवाकर 12 हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परदानमंत्री आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्ले कार करता भाईयों और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्य मंत्री का दाइत्व संभालने के पस्चाथ आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलीब सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्पूर की भूमी को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्पूर के अंदर में हुआ पूरे जस्पूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वनकार समाद्वारा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्पूर से आए हमारे सजनों के द्वारा देईों के द्वारा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर मैं याद करता रहूँगा और मैं समता हूँ कि यह स्वागत यह विस्णू साय का नहीं बल्कि यह पूरे जस्पूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पूजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम हैं जिनका भूमी पूजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के आशिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पाटी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथे बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है ये सब कारकरताओं के बदलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदलत हुआ है चतिरगण की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इसको चतिस गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाइत्वा आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिरवाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री श्रोय माकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंतरी जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले 5 साल के दोरान में 18 लाख लोग परधान मंतरी आवास से बंचीत हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्शन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्यमंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारीक को हम लोगों ने सपत लिया और चौदा तारीक को पहला केबिनेट बुलाकर अठारा लाख प्रदानमंती आवास बनाने का निरने लिये और उननीस बीस सिकिस दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबाससत्र बुलवा कर बारह हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें प्रदानमंत्री आवास के ले भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्य कार करता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्यमंत्री का दाइत्व संभालने के पस्चाथ आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वरगे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्फूर की भूमे को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज येतिहासिक स्वागत जस्फूर के अंदर में हुआ पूरे जस्फूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाद्वारा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्फूर से आए हमारे सजनों के द्वारा देईों के द्वारा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर में याद करता रहूँगा और मैं समता हूँ कि यह स्वागत यह विस्णू साय का नहीं बल्कि यह पूरे जस्फूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम हैं जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के आशिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोदी जी ने दिया है भारती जनता पाटी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथी बार जब हों लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है इस सभ कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है हमारे देश के असरस्वी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेव आक्य है सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिरवाद मारदसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोशन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पाटी ने 36 गड गी जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे प्रधान मंत्री स्रोय माकर या अस्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले 5 साल के दोरान में 18 लाख लोग परधान मंत्री आवास से बंचित हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्षन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे वुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि 13 तारी को हम लोगों ने सपत लिया और 14 तारी को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाख परधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 19 21 दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर 12 हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के ले भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्य कारकरता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्य मंत्री का दाइत्व संभालने के पशाथ आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहें कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी मी रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्पूर की भूमी को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्पूर के अंदर में हुआ पूरे जस्पूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाद दोरा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्पूर से आए हमारे सजनों के द्वारा देयों के द्वारा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर मैं याद करता रहूंगा और मैं समता हूं कि यह स्वागत यह विस्णू साय का नहीं बल्कि यह पूरे जस्पूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पूजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पूजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के असिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथी बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है यह सब कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे रास्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधानमंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास इसको चतिस गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाई तो आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का सिर्वाद मारदर्शन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव प्रचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पाटी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे प्रधान मंत्री श्रोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले 5 साल के दोरान में 18 लाख लोग परधान मंत्री आवास से बंचित हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्षन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्यमंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गौरो हो रहा है कि तेरा तारीक को हम लोगों ने सपत लिया और चौदा तारीकों पहला केबिनेट बुलाकर अठारा लाख प्रदानमंत्री आवास बनाने का निर्ने लिये और 19-26 दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवाकर बारह हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें प्रदानमंत्री आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी कर्मचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्ले कारकरता भाईयों और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्य मंत्री का दाईत्व संभालने के पश्चात आज हमारा इप्रथम आग्मन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर दिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्पूर की भूमी को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्पूर के अंदर में हुआ पूरे जस्पूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाध दोरा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्पूर से आये हमारे सजनों के दोरा दैयों के दोरा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया, मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा, जीवन भर में याद करता रहूँगा और मैं समता हूँ कि ये स्वागत ये विस्नु साय का नहीं, बल्कि ये पूरे जस्फूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम हैं, जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ, आप लोगों के आशिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है, भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौती बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है इस सब कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सपर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिर्वाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री श्रोय माकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दौरान में 18 लाख लोग परधान मंत्री आवास से बंचीत हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्षन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारीक को हम लोगों ने सपत लिया और चौदा तारीक को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाख परधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 19-21 दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर बारह हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्ले कार करता भाईयों और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्यमंत्री का दाइत्व संभालने के पशाथ आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्वूर की भूमे को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्वूर के अंदर में हुआ पूर्य जस्वूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वणकार समाद दोरा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहां पर पूरे जस्वूर से आए हमारे सजनों के दोरा देयों के दोरा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर मैं याद करता रहूँगा और मैं समगता हूँ कि ये स्वागत ये विस्नु साय का नहीं बलकि ये पूरे जस्फूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपय का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के आशिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोदी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जीले का तीनों सीट जितने में सफल हुए है इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौती बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है यह सभ कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सपर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सब का साथ सब का विकास और सब का विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिर्वाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव प्रचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे प्रधान मंत्री श्रोय माकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले 5 साल के दवरान में 18 लाख लोग प्रधान मंत्री आवास से बंचित हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्शन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरह तारीक को हम लोगों ने सपत लिया और 14 तारीक को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाख प्रधान मंत्री आवास बनाने का निर्ने लिये और 19 वी सिकिस दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सभासत्र बुलवाकर 12 हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें प्रधान मंत्री आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देवतुल्य कारकरता भाईयों और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताईं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्य मंत्री का दाईत्व संभालने के पसाथ आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलीब सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्पूर की भूमी को मैं सत्सत नमन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्पूर के अंदर में हुआ पूरे जस्पूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसाकर स्वागत की स्वाणकार समाद दोरा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्पूर से आए हमारे सजनों के द्वारा देयों के द्वारा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर मैं याद करता रहूँगा और मैं समता हूँ कि यह स्वागत यह विशनु साय का नहीं बल्कि यह पूरे जस्पूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पूजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पूजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के असिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पाटी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथे बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है ये सब कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टी नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगण की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रदान मंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो देवाक्य है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इसको चतिस गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिरवाद मारदसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोधी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36-घड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परदान मंत्री श्रोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36-घड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दोरान में 18 लाख लोग परधान मंत्री आवाज से बंचीत हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्षन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे वुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारीक को हम लोगों ने सपत लिया और चौदा तारीक को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाख परधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 19-21 दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर 12,000 करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के लिभी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्य कारकरता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्य मंत्री का दाइत्व संभालने के पसाथ आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे है तो ऐसे जस्फूर की भूमे को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्फूर के अंदर में हुआ पूरे जस्फूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाद्वारा लड़ों से तौला गया काजू से तौला गया और यहाँ पर पूरे जस्फूर से आए हमारे सजनों के द्वारा देईों के द्वारा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर में याद करता रहूँगा और मैं समता हूँ कि यह स्वागत यह विश्णू साय का नहीं बलकि यह पूरे जस्फूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पूजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम हैं जिनका भूमी पूजन और लोकारपन किये हैं आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्फूर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत-बहुत बधाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौती बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है यह सभ कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो देवाक्य है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का सिर्वाद मारदसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव प्रचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे प्रधान मंत्री श्रोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मूख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दवरान में अठारा लाक लोग प्रधान मंत्री आवास से बंचित हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्षन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि 13 तारी को हम लोगों ने सपत लिया और 14 तारी को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाक प्रधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 19 वी सिकिस दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर 12 हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें प्रधान मंत्री आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये एस्पी सहब सभी अधिकारी करमचारीगर्ण और आज के इस कारकरम में जस्पूर भर से आए देव तुल्ले कार करता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्य मंत्री का दाइत्व संभालने के पश्चात आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है यह जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि यह जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनिसे राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्पूर की भूमे को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्पूर के अंदर में हुआ पूरे जस्पूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाद्वारा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्पूर से आए हमारे सजनों के द्वारा देईों के द्वारा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इसे स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर में याद करता रहूँगा और मैं समता हूँ कि यह स्वागत यह विस्णू साय का नहीं बल्कि यह पूरे जस्पूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपय का भूमी पूजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पूजन और लोकारपन किये हैं बंदूओ आप लोगों के आशिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पूर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथी बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है इस सब कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे ने तित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगण की जन्ता का बिश्वास हमारे देश के असरस्वी परदान मंत्री नरेन मोदी जी पर भारती जन्ता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सपर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिर्वाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री श्रोय माकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दौरान में 18 लाख लोग परधान मंत्री आवास से बंचीत हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्षन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारीक को हम लोगों ने सपत लिया और चौदा तारीक को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाख परधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 19 वी सिकिस दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर बारह हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्ले कार करता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्यमंत्री का दाइत्व संभालने के पसाथ आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलीब सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्पूर की भूमी को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्पूर के अंदर में हुआ पूरे जस्पूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाद दोरा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्पूर से आए हमारे सजनों के दोरा देहों के दोरा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर मैं याद करता रहूँगा और मैं समगता हूँ कि ये स्वागत ये विश्नु साय का नहीं बलकि ये पूरे जस्फूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के आशिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनतापाटी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिस्रम के कारण जस्पुर जीले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौती बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है यह सभ कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टी नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधान मंत्री नरेन्द मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सब का साथ सब का विकास और सब का विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाइत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिरवाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोशन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री श्रोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दवरान में 18 लाख लोग परधान मंत्री आवाज से बंचित हो गए है उनका पका का मकान सेंक्शन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारी को हम लोगों ने सपत लिया और 14 तारी को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाक परदानमंत्री आवास बनाने का निर्ने लिये और 19 वी सिकिस दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवाकर बारह हजार करोड से ज़्यादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परदानमंत्री आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये रमचारिगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्य कारकरता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और फ्रेश के मित्रों मुख्यमंत्री का दाइत्व संभालने के पश्चात आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्व भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे है तो ऐसे जस्पूर की भूमी को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्पूर के अंदर में हुआ पूरे जस्पूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसाकर स्वागत की स्वाणकार समाद दोरा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्पूर से आए हमारे सजनों के दोरा देयों के दोरा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर मैं याद करता रहूँगा और मैं समता हूँ कि यह स्वागत यह विस्नु साय का नहीं बल्कि यह पूरे जस्पूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के आशिर्वात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाव में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जीले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथी बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है इस सभ कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के असरस्वी प्रधानमंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का सिर्वाद मारदसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोशन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव प्रचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पाटी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे प्रधान मंत्री श्रोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मूख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दोरान में 18 लाक लोग प्रधान मंत्री आवास से बंचीत हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्शन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि 13 तारीक को हम लोगों ने सपत लिया और 14 तारीक को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाक प्रधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 19 21 दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर 12 हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें प्रधान मंत्री आवास के लिभी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्य कारकरता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताइं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्य मंत्री का दाइत्व संभालने के पश्चाथ आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्फूर की भूमे को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्फूर के अंदर में हुआ पूरे जस्फूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाद्वारा लड़ों से तौला गया काजू से तौला गया और यहाँ पर पूरे जस्फूर से आए हमारे सजनों के द्वारा देईों के द्वारा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर में याद करता रहूँगा और मैं समता हूँ कि यह स्वागत यह विस्णू साय का नहीं बल्कि यह पूरे जस्फूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पूजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम हैं जिनका भूमी पूजन और लोकारपन किये हैं आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्फूर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत-बहुत बधाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौती बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है यह सभ कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधानमंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो देवाक्य है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का सिर्वाद मारदसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव प्रचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे प्रधान मंत्री श्रोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मूख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दोरान में 18 लाक लोग परधान मंत्री आवास से बंचित हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्शन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि 13 तारी को हम लोगों ने सपत लिया और 14 तारी को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाक परधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 19 वी सिकिस दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर 12 हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्ले कार करता भाईयों और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्यमंत्री का दाइत्व संभालने के पस्चाथ आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहें कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी मी रही है अर जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्पूर की भूमी को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्पूर के अंदर में हुआ पूरे जस्पूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाद दोरा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्पूर से आए हमारे सजनों के दोरा देहियों के दोरा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर मैं याद करता रहूँगा और मैं समगता हूँ कि ये स्वागत ये विस्नु साय का नहीं बल्कि ये पूरे जस्फूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदूओ आप लोगों के आशिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिस्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथी बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है यह सभ कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सब का साथ सब का विकास और सब का विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिर्वाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोशन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पाटी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री शोयम आकर यह आस्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दवरान में 18 लाक लोग परधान मंत्री आवाज से बंचित हो गए उनका पका का मकान सेंक्शन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारी को हम लोगों ने सपत लिया और चौदा तारी को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाक परधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 19-21 दिसंबर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवाकर 12 हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारी गण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देवतुल्य कारकरता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्य मंत्री का दाइत्व संभालने के पस्चात आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्पूर की भूमी को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्पूर के अंदर में हुआ पूरे जस्पूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वणकार समाद दोरा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहां पर पूरे जस्पूर से आये हमारे सजनों के दोरा देयों के दोरा लंबा मालयापन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर मैं याद करता रहूँगा और मैं समगता हूँ कि ये स्वागत ये विस्नु साय का नहीं बल्कि ये पूरे जस्वूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपय का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम हैं जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के आशिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथी बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है यह सब कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सपर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिरवाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोडी की गारंटी में हमारी पाटी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिन्ता करते हुए वादा किया था हमारे परदान मंतरी शोय माकर यह आश्वस्त किये थे की 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दोरान में 18 लाख लोग परधान मंत्री आवास से बंचीत हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्षन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारी को हम लोगों ने सपत लिया और चौदा तारी को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाख परधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 19-20 दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर 12,000 करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के ले भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्य कारकरता भाईयों और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्यमंत्री का दाइत्व संभालने के पसाथ आज हमारा ये प्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहें कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्पूर की भूमी को मैं सत्सत नवन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्पूर के अंदर में हुआ पूरे जस्पूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाध दोरा लडों से तोला गया काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्पूर से आए हमारे सजनों के दोरा देहियों के दोरा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर मैं याद करता रहूँगा और मैं समगता हूँ कि ये स्वागत ये विशनु साय का नहीं बल्कि ये पूरे जस्वूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओं आप लोगों के आशिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पाटी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथे बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है इस सब कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्टे नितितों के बदोलत हुआ है चतिरगण की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधान मंतरी नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सब का साथ सब का विकास और सब का विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाइत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिरवाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री श्रोयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले 5 साल के दवरान में 18 लाख लोग परधान मंत्री आवाज से बंचित हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्शन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे वुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरह तारीक को हम लोगों ने सपत लिया और चौदा तारीक को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाख परधान मंत्री आवास बनाने का निर्ने लिये और 19 बीस सिकिस दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सभासत्र बुलवाकर 12 हजार करोड से ज्यादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के ले भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर में जस्पूर भर से आए देव तुल्य कारकरता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताइं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्यमंत्री का दाइत्व संभालने के पश्चात आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्फूर की भूमे को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्फूर के अंदर में हुआ पूरे जस्फूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाद्वारा लड़ों से तौला गया काजू से तौला गया और यहाँ पर पूरे जस्फूर से आए हमारे सजनों के द्वारा देईों के द्वारा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर में याद करता रहूँगा और मैं समता हूँ कि यह स्वागत यह विश्णू साय का नहीं बल्कि यह पूरे जस्फूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम हैं जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के आशिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथी बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है ये सब कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे रास्टी नेतितों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधानमंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास इसको चतिस गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाई तो आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का सिर्वाद मारदर्शन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोशन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पाटी ने 36गड की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री श्वयम आकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले 5 साल के दोरान में 18 लाख लोग परधान मंत्री आवाज से बंचीत हो गए हैं उनका पका का मकान सेंक्शन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे बुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि 13 तारीक को हम लोगों ने सपत लिया और 14 तारीक को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाख परधान मंत्री आवास बनाने का निरने लिये और 19-21 दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर 12 हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये एसपी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्ले कारकरता भाई और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्य मंत्री का दाइत्व संभालने के पसाथ आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ कहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वरगे दिलीब सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्फूर की भूमे को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्फूर के अंदर में हुआ पूरे जस्फूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समा दोरा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्फूर से आए हमारे सजनों के दोरा देहों के दोरा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर मैं याद करता रहूँगा और मैं समगता हूँ कि ये स्वागत ये विश्नु साय का नहीं बलकि ये पूरे जस्फूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम है जिनका भूमी फुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के असिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जीले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौती बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है यह सभ कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राश्टे नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगड की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राश्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सब पर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सब का साथ सब का विकास और सब का विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्व आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिर्वाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोशन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री श्रोयम आकर यह आस्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दवरान में 18 लाख लोग परधान मंत्री आवास से बंचित हो गए उनका पका का मकान सेंक्शन करने का काम पहला काम होगा तो आज मुझे वुख्य मंत्री के नाते आप लोगों को बताते हुए ये गवरो हो रहा है कि तेरा तारी को हम लोगों ने सपत लिया और 14 तारी को पहला केबिनेट बुलाकर 18 लाख परधान मंत्री आवास बनाने का निर्ने लिये और 19 वी सिकिस दिसम्बर को तीन दिन का बिधान सबासत्र बुलवा कर 12 हजार करोड से जादा का अनुपूरक बजट पास किये जिसमें परधान मंत्री आवास के लिए भी रासी का प्रावधान किये एस्पी सहब सभी अधिकारी करमचारीगण और आज के इस कारकर्म में जस्पूर भर से आए देव तुल्ले कार करता भाईयों और बहनों सज्जनों मात्री सक्ति माताएं बहने इवासाथियों और प्रेश के मित्रों मुख्य मंत्री का दाइत्व संभालने के पशाथ आज हमारा इप्रथम आगमन जस्पूर में हुआ है ये जस्पूर की भूमी को मैं पणाम करता हूँ काहे कि ये जस्पूर हमारी कर्म भूमी में रही है और जस्पूर जिला जन्म भूमी भी है और स्वर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी हमारे राजनीती के आदर्स रहे हैं उनी से राजनीती सिखे हैं तो ऐसे जस्पूर की भूमी को मैं सत्सत नबन करता हूँ आज एतिहासिक स्वागत जस्पूर के अंदर में हुआ पूरे जस्पूर के सडकों में दोनों तरफ लोग खड़े होकर फूल बरसा कर स्वागत की स्वाणकार समाद दोरा लड़ों से तोला गया काजू से तोला गया और यहाँ पर पूरे जस्पूर से आए हमारे सजनों के दोरा देहियों के दोरा लंबा माल्यारपन के माध्यम से स्वागत किया गया मैं आप लोग के इस स्वागत को कभी नहीं भूल पाऊंगा जीवन भर में याद करता रहूँगा और मैं समगता हूँ कि यह स्वागत यह विस्णू साय का नहीं बल्कि यह पूरे जस्फूर का स्वागत है आज कोल मिला के एक करोड एक सो दस करोड रुपे का भूमी पुजन और सिलान्यास किये हैं पूरे जीले के अंदर के अनेक तरह के काम हैं जिनका भूमी पुजन और लोकारपन किये हैं बंदुओ आप लोगों के आशिरवात से आपके जीले के इस बेटे को बहुत बड़ा दाइत्व आदन ने स्री नरेंद मोधी जी ने दिया है भारती जनता पार्टी ने दिया है और पिछले चुनाओं में आप सब लोगों के अथक परिश्रम के कारण जस्पुर जिले का तीनों सीट जितने में सफल हुए हैं इसके लिए सभी कारकरताओं का बहुत बहुत बढ़ाई आभारी पूरे प्रदेश में भी कारकरताओं ने बहुत उत्सा के साथ काम किया और जब चौथी बार जब हम लोग सरकार बनाए हैं तो सीट भी 54 सीट पहली बार 54 सीट जीते हैं और भोट परसेंट भी पहली बार 46.5 हुआ है यह सब कारकरताओं के बदोलत हुआ है हमारे राष्ट्री नेतित्तों के बदोलत हुआ है चतिरगण की जनता का विश्वास हमारे देश के अस्वस्वी प्रधान मंत्री नरेन मोदी जी पर भारती जनता पार्टी पर हमारे राष्टी अध्यक्स जेपी नड़ा जी पर सपर बढ़ा है और हमारी पार्टी का जो धेवाक्य है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इसको 36 गड़ी नहीं पूरे देश की जनता उस पर विश्वास की है आज एक गुरुतर दाईत्वा आपके बेटा को मिला है मेरी अपेक्षा आप सभी लोगों से रहेगी कि आप सब लोगों का असिरवाद मार्दसन मिलता रहे ताकि मैं हमेशा जस्फूर का नाम रोसन कर सकूँ जिस तरह से चुनाव परचार के दवरान में मोदी की गारंटी में हमारी पार्टी ने 36 गड़ की जनता से वादा किया था सभी वर्ग की चिंता करते हुए वादा किया था हमारे परधान मंत्री श्रोय माकर या स्वस्त किये थे कि 36 गड़ में सरकार बनेगी तो मुख्य मंत्री जो बनेगा उसका पहला काम होगा जो पिछले पांच साल के दौरान में 18 लाख लोग परधान में परदाना है